आज की इस वीडियो में हम जाननी की कोशिश करेंगे कि आप किस तरह बहुत ही छोटी सी शुरुवात के साथ बहुत बढ़ा गोल हासिल कर सकते हो यानि अगर आपकी शुरुवात बहुत छोटी है लेकिन अगर वो consistent है और step by step आप उसको कर रहे हो या step by step उस गोल की तरफ आप बढ़ रहे हो तो गोल कितना ही बढ़ा किना हो कितना ही दूल किना हो अब उसको अचीव कर लोगे तो इसी चीज को समझने के लिए हम सबसे पहले domino effect को समझने की कोशिश करेंगे I hope कि आपने domino तेखे ही होंगे जिनको एक दूसरे के साथ खड़ा किया जाता है एक दूसरे के पीशे खड़ा किया जाता है और फिर पहले वाले domino को जो है अलका साधर तच किया जाता है तो वो सारी domino एक दूसरे के उपर गिरते गिरते सारी domino गिर जाते है 1983 में Lorne Whitehead जी हां जो के बहुत बड़े scientist भी है उनुने एक article लेखा जिसको American Journal of Physics ने publish किया उस article में उनुने ये discover किया कि एक domino सिर्फ अपने size की domino को ही नहीं गिरा सकता जैने mostly हम देखते हैं कि domino जब उनको एक दूसरे के साथ खड़ा किया जाता है तो वो एक दूसरे के size के ही होता है नेकिन उनने ये discovery किया कि एक domino जो है अपने size से 50 गुना बड़े domino को भी गिरा सकता है और फिर 2001 में इसी चीज़ को practical किया गया जैने 8 में से पहले domino का size 2 inch था और last वाले domino का size लगबग 3 feet अब सबसे पहले वाले domino को अलका साथ push किया तो within second सारे domino गी रही और ये prove हुआ कि किस तरह एक 2 inch के domino ने जो सबसे पहले लगा हुआ था जिसको push किया था उसने 3 feet वाले domino को विरा दिया तो इस तरह scientists इस conclusion पे पहुंचे कि जिस तरह से हमने इनको arrange किया था ये पहला domino 2 inch का था और last वाला domino याने 8th domino जो था वो तीन fit का था तो इसी तरह हो कहते हैं कि अगर हम इसमें और add करते और जब हम 23rd domino add करते तो उसका size जो है वो effil tower की इतना होता और फिर जो 31st domino होत उसका size more coverage जितना होता और फिर इसी तरह 57th number का जो 57 नंबर का जो domino होता उसका size लगवग इतना होता जहें जितनी के जमीन से चांद की दूरी है अब सवाल ये पैदा होगा कि कैसे एक चोटा साथ 2 inch का domino जो है तो इतने height के domino को भी गिरा सकता है जिसकी height जमीन से चांद क की दूरी के ब्रबर हो तो इसका जवाब है chain reaction chain reaction में यहने हम अगर एक चीज़ पर impact होता है तो इसी तरह एगर आप process of progress में चोटी से छोटी से च्छोटी चीज भी कर रहे हो तो उतना ही importance रखती है कि जितना एक बड़ा step आपने उस process में लिया हो तो इस डॉमिनो से हम यह समझ सकते हैं कि अगर हम चीजों को step by step consistency के साथ करें याने first thing first जो चीज पहले करनी है उसको पहले करें और एक process के साथ अपने goal की तरफ बढ़ते रहें तो चीजें हमारे लिए और आसान हो जाएंगी और हम चीजों और easily हासल कर लेंगे लेकिन अगर हम पीछे चोड़ आगे दोड़ वाली चीजों में लगे रहेंगे तो कभी कुछ नहीं करेंगे यह shortcuts की तरफ ना जाएं बलकि एक process को follow करें और उस process को जब हम follow करेंगे तो जो next आने वाली जो चीजें हैं जो next steps हैं हों हमारे लिए और easy हो जाएंगे क्योंकि हमने लीचे से चीजों को एक proper way में follow कर दिया